इंफिरान इंजेक्शन आई एम और आई वी दोनों तरीके से दिया रहता है मैंने वीडियो अभी इसका एड़ कर दिया है तो इंफिरान को आई एम और आई वी दोनों तरीके से दे सकते हैं इसमें आईरन डेक्स्ट्रान दिया हुआ है और यह मैंने वीडियो दो महीने पह रासकर प्रेग्नेंट जू लैडिस है उनको आपको नहीं देना है यह कैसे क्रसों को आप प्रेग्नेंट इंजेक्शनरों नहीं नत्राओं हैं अगर साइडिह eliminating और गंबीर तो जैसे आप मन्दिर में जाते हैं पुझा करते हैं तो किसी मन्दिर में आपको अगरवत्री चलानीं पड़ती है किसी में आपको दर्गा जाऊंगे तो आप ईसे इंजेक्शन का है कभी यानि इंग्रीडेन्ट्स वह ही है उसको आई-म दे जाता है कई इंजेक्शन ट्रिप के साथ दिये जाते हैं तो अपना-पना तरीका है तो मैंने वीडियो डाल दिया है इंफेरान इंजेक्शन के अंदर आइरन डेक्स्टरान इंग्रिडेंट्स दिया है एलिमेंटल आइरन इसमें 50 mg के रूब में है IEM और IV दोनों तरीके से इस इंजेक्शन को दिया जाता है 2 ml का या इंपुल है इंफेरान इंजेक्शन का इस्तेमाल folic acid की कमी vitamin B12 की कमी और पीदिया में भी हम इस इंजेक्शन को प्रयोग मला सकते है या फिर मचली टेबवार संक्रमाल या फिर कोपोशन वाले जो रोगी है उनको हम इंफेरान इंजेक्शन दे सकते है इस इंजेक्शन को आप जो pregnant ladies है या फिर जिनके जो पेट में अंदर छाले या फिर kidney वाले जो रोगी है breast feeding वाली जो ladies है या फिर जो अधिक मात्रा में ड्रिंक करते है या फिर allergy वाले जो patient है इन सभी को इंफेरान इंजेक्शन बिना डॉक्टर की advice से आपको नहीं लगाना है इसके जो side effect होंगी यानि अगर आपने इस injection को ज़्यादा अगर dose इसका लिया यानि ज़्यादा इस्तिमाल किया तो आपको लूज मोसन, पेट में दर्द और खुजली पूरे सरीर में सूजन इस तरीके की समश्याएं हो सकती है इंफिरान injection पूरे सरीर में oxygen पहुचाने वाले लाल रक्त कड़िकाओं की मदद करता है जिससे body में oxygen पूरे सरीर में पहुच जाती है इस injection का प्रयोग आपको खासकर pregnant ladies है या फिर जिनके पेट में च्छाले इस तरीके की यानि अलसर की सिकायद है तो आप इस injection को इस तरीके के मरीज को आप ना लगाएं market rate इसकी 35 रिपीज है